हेलो साथियों, नमस्कार। साथियों, हम हाजिर हैं फिर से आपके लिए दृष्टि IAS की अगली प्रैक्टिस सेट लेकर, जो आपके आने वाले एग्जाम में UPPSC RO/ARO और UPPCS prelims 2024 के लिए हम लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश करंट अफेयर। साथियों, बहुत बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब करंट अफेयर्स है। दृष्टि IAS जैसी महत्वपूर्ण संस्था का ये कंटेंट है साथियों, जो आपके आने वाले जो एग्जाम है, दोनों एग्जाम के लिए साथियों ये रामबाण साबित होगा, क्योंकि साथियों इसमें जो भी करंट अफेयर्स के प्रश्न रखे गए हैं, इसका मैं पहला पार्ट बना दिया हूं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लीज जाकर देख लीजिएगा। इसका पहला पार्ट मैं बना दिया हूं। आज हम इसके दूसरे पार्ट पर चर्चा करने जा रहे हैं इस करंट अफेयर्स में। साथियों, इस, इस जो हमारी आज की करंट अफेयर की प्रैक्टिस सेट है, इसमें खास बात यह है दोस्तों कि इसमें आपके U-, UPPSC RO/ARO और UPPCS दोनों के सिलेबस को ध्यान में रखकर किस तरह से प्रश्न पूछे गए हैं, उसके बेस पर नए प्रश्न और किस तरह से पूछे जा सकते हैं, पूछे जाने की संभावना है, इस तरह के नए नए प्रश्नों को जो करंट अफेयर से रिलेटेड हैं, जिनके आने की संभावना ज्यादा से ज्यादा, अधिक से अधिक होती है, ऐसे प्रश्नों को रखा गया है। दूसरी बात साथियों, इसमें ऐसे प्रश्नों को जीएस के भी प्रश्न आपको मिलेंगे। जीएस के ऐसे प्रश्न को रखा गया है, आपको लगेगा वो जीएस से हैं, लेकिन वो इनडायरेक्टली करंट अफेयर से हैं, यानी वो चीजें करंट अफेयर्स में थी, च-, खबरों में थी, उन्हीं से लेकर आपको जीएस का प्रश्न बना है, जो कि आजकल ऐसे ही सवाल पूछे जाने का ट्रेंड हो रहा है जीएस का। तो साथियों, इसी दोनों बेस पर हमारा ये पूरा टॉपिक बना है। इसमें आपको करंट और जीएस दोनों से मिलेंगे, हालाँकि दोनों करंट अफेयर से संबंधित है, कोई डायरेक्ट होगा, कोई इनडायरेक्ट होगा। तो साथियों, हम लोग चलते हैं, और चलने से पहले, प्रश्न की शुरुआत करने से पहले एक बात और बता दूँ कि आपके जो RO/ARO का साथियों एग्जाम है, उसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है। आप लोग को इसको खबर होगी, हो सकता है कि आपका जो RO/ARO में स-, फर्स्ट मीटिंग में 140 प्रश्न का जो पेपर जीएस का होता था, सेकंड मीटिंग में 60 प्रश्नों का जो सामान्य हिंदी का होता था, अब दोनों को मिलाकर आपको 3 घंटे का समय दिया जाएगा और 200 प्रश्न दिया जाएगा, जिसमें से दो सौ, एक सौ चालीस जीएस का होगा और 60 जो है सामान्य, सामान्य हिंदी का। तो 200 प्रश्नों के लिए 3 घंटे का समय होगा। इसके अपने कुछ फायदे भी हैं, हल्के फुल्के नुकसान भी हैं, तो इसके बारे में हम लोग डिटेल से बात कर लेंगे। जैसे फायदा ये होगा कि सामान्य हिंदी का समय आप जो जल्दी से हो जाता है, आप उसको जीएस में यूटिलाइज कर सकते हो। इस तरह के जो फायदे हैं। नुकसान ये होता है साथियों कि कुछ बच्चों को 2 घंटे से ज्यादा बैठने में जो उनकी कमर दुखने लगती है, तो आपको 3 घंटे बैठने की भरपूर प्रैक्टिस करनी होगी और आपको 3 घंटे अपनी एनर्जी को बनाए रखना होगा। तो ये सब थोड़ा से इसके फायदे नुकसान है। तो चलिए, कुल मिलाकर फायदा ही है, आपको 3 घंटे भटकना नहीं पड़ेगा दोपहरिया में। तो चले हम लोग देखते हैं आज का हम लोग क्वेश्चन नंबर साथियों, इसमें 100 प्रश्नों की एक टेस्ट प्रैक्टिस सेट थी, तो इसमें हम 51 तक देख लिए थे, तो 52 से हम लोग शुरुआत करते हैं इसकी।
तो साथियों आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर 52। इसमें आपसे जो पूछा जा रहा है, कह रहे हैं कि विश्व सूचना समाज शिखर सम्मेलन प्लस ट्वेंटी फोरम 2024 का कहां आयोजित किया गया? विश्व सूचना समाज शिखर सम्मेलन प्लस ट्वेंटी फोरम 2024 का कहां आयोजित किया गया है, ये आपसे पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर 52 में। तो साथियों यह स्विट्जरलैंड के शहर, एक महत्वपूर्ण शहर है जिनेवा, वहां में आयोजित किया गया, जिनेवा में आयोजित किया गया। तो इसे याद रखेंगे, विश्व सूचना समाज शिखर सम्मेलन। आगे हम लोग देखते हैं तिरपन वाले में अगर, तो तिरपन वाले में साथियों आपसे क्या पूछ रहे हैं, ये एकदम एकदम आपके UPPCS और RO/ARO के सिलेबस के हिसाब से सभी प्रश्न हैं साथियों जो आपसे पूछ रहा है। ये तिरपन वाले में क्या है कि हाल ही में, हाल ही में Indo Pacific economic framework for prosperity की मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया है। तो ये कहां आयोजन किया गया? Indo Pacific economic framework for prosperity, तो ये साथियों सिंगापुर में किया गया है, विकल्प नंबर बी। ऐसी जो महत्वपूर्ण बैठक होती है, इस तरह का आयोजन होता है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ऐसे प्रश्नों को हमें याद थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। चौवन में हम लोग देखते हैं क्या है, चौवन वाले में, चौवन में क्या पूछा जा रहा है। तो देखें साथियों इस चौवन वाले में कितना गजब का सवाल है, थोड़ा सा इसको आपको ध्यान देना पड़ेगा, यहाँ आपको कुछ सीखेंगे भी अच्छी चीजें। देखो चौवन में आपको दो कथन दिया है, दोनों कथनों को पढ़कर अब फिर आपको सही उत्तर देना है। यहाँ ध्यान रख लेना, आपसे सही पूछ रहा है, कभी-कभी कहता है गलत बताइए, तो यहाँ दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। जब आप पहला पढ़ेंगे तो पहले में कह रहा है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंक एक सौ छिहत्तरवीं रही। या साथियों ये, ये कथन बिल्कुल सही है, 180 देशों के ये रैंक निकाली गई थी, 180 देशों में भारत एक सौ छिहत्तरवें नंबर पर है। सोचो भारत पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक मामले में इतना पीछे है, सोचो 175 देश इससे आगे हैं, कारण केवल जो है चार देशों से भारत बस आगे है बस, और भारत तो सोचो एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर है। तो दूसरा ये तो सही है। दूसरा क्या करा है, वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत एक सौ छियालीसवें स्थान पर पहुंच गया है। तो साथियों ये बात बिल्कुल गलत है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2024 का आई है, इसमें कुल 146 ही देश ही है, 146 देशों की यह लिस्ट आई थी, जिसमें भारत जो है साथियों इस साल थोड़ा सा नीचे चला गया दो अंक। इस साल भारत जो है लैंगिक अंतराल रिपोर्ट के मामले में एक सौ, एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। यही 2023 में साथियों, यही 2023 की अगर हम लोग बात करें तो 2023 में एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर थी। तो यहाँ पर याद रखेंगे ये बात गलत हो गई, विश्व लैंगिक अंतराल 2024 में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर है, तो ये दूसरा गलत हो गया। तो इसका मतलब केवल आपका ए कथन सही होगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, केवल ए, विकल्प नंबर ए चौवन का ए सही होगा। आगे चले हम लोग पचपन में देखते हैं, पचपन में क्या है।
साथियों, पचपन में जो पूछा जा रहा है, यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र सतत विकास रिपोर्ट 2024 के अनुसार, यहाँ पर थोड़ा सा इधर करें, अब सही है। क्या कह रहे हैं? संयुक्त राष्ट्र सतत विकास रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत अब टॉप 100 में शामिल हो चुका है। साथियों, ये संयुक्त राष्ट्र सतत विकास की जो रिपोर्ट आई थी 2024 वाली, तो साथियों एक सौ तिरानवे देशों की ये रिपोर्ट थी। भारत जो है इसमें एक सौ नौवें स्थान पर है, तो, तो टॉप 100 में शामिल नहीं हो पाया है भारत। तो ये गलत हो गई बात, ये वाला बात गलत हो गया यहाँ पर। आप लोग गूगल से सर्च कर सकते हो सतत विकास रिपोर्ट, तो सारी देगा आपको। तो इसमें यहाँ तो आपको जो है जो है दिखाई देगा कि ये स्वीडन, डेनमार्क, ये सब जो है टॉप पर हैं। तो यहाँ पर दूसरी बात जो है, ये कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में पहली बार भारत के नौ बंदरगाहों को ग्लोबल हंड्रेड में शामिल किया गया था। ये बात सही है साथियों। दूसरी बात सही है, पहली गलत है, तो इसका मतलब ये वाला पहला गलत हो गया, तो इसका मतलब जहां जहां एक है उसको गलत कर दो, काट दो, तो इसका मतलब केवल दो सही है, यही आपका सही है, यानी कथन दो केवल सत्य है। आगे हम लोग चलें छिहत्तर में साथियों क्या दिखा, एक से बढ़कर एक ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। Water for shared prosperity, water for shared prosperity report निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की जाती है? तो किसके द्वारा जारी की जाती है साथियों? ये जारी की जाती है विश्व Bank. विकल्प नंबर ये डी हो जाएगा, विश्व Bank के द्वारा जारी किया जाता है वाटर फॉर शेयर प्रॉस्पेरिटी। आगे देखें हम लोग, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में एक दो जरूर मिलते हैं अभ्यास से संबंधित। तो इसमें आपसे पूछ रहा है कौन सा गलत है, यहाँ पर जरूर ध्यान दिया करिए भाई, नहीं तो आप आता हुआ प्रश्न गलत करके आएंगे, आपसे गलत पूछ रहा है, सही नहीं पूछ रहा है। तो आपसे मालूम होगा जीमेक्स 24 के बारे में पूछ रहा है। जीमेक्स 24 साथियों भारत और जापान के मध्य एक तरह का ये समुद्री अभ्यास है। तो यहाँ दे दिया है भारत और सिंगापुर के मध्य, तो साथियों इसका मतलब यही गलत है, तो यही गलत हो गया और यही आपका उत्तर होगा। ये गलत है और यही गलत वाला ही आपको उत्तर बताना है, क्योंकि हमसे पूछा है कौन सा गलत है। जब ये गलत है तो इसका मतलब ये तीनों अपनी अपनी जगह पर सही हैं। तो इसको पढ़ लेगा। वीर गार्जियन भारत एवं जापान के मध्य एक द्विपक्षीय सेना अभ्यास है। तरंग शक्ति 2024 अभ्यास में 10 देशों, 10 देश भाग लेंगे, जिसका आयोजन भारत करेगा। वायुसेना ने, भारतीय वायुसेना जून 2024 में अलास्का में आयोजित हवाई अभ्यास रेड फ्लैग में भाग लिया। तो ये सब तीनों सही है, गलत ए था केवल। आगे देखें अट्ठावन में हमसे क्या पूछ रहे हैं, तो अट्ठावन वाले में जो हमसे पूछा जा रहा है भाई, Papua Guinea, New Papua Guinea, यहाँ पर क्या करें, पापुआ न्यू गिनी के संबंध में दो कथन दिए गए हैं आपको, दोनों कथनों को पढ़कर आपको गलत उत्तर बताना है साथियों, गलत उत्तर आपको बताना है जो गलत हो। तो साथियों चले हम लोग जो गलत होगा उसको बताएंगे क्या है। अगर हम लोग पहला वाला ये पढ़ते हैं तो इसमें क्या है, भारत ने हाल ही में न्यू पापुआ गिनी को आपदा प्रबंधन के लिए एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान की है। तो साथियों यह सहायता प्रदान की है भारत ने न्यू पापुआ गिनी को, तो एक मिलियन की डॉलर अमेरिकी डॉलर की, तो ये बात सही है। तो यह दूसरा में पूछ रहा है कि यह भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच का एक सदस्य है। यस, भारत प्रशांत द्वीप सहयोग मंच का एक सदस्य भी है, तो इसका मतलब दोनों सही हो गए। और हमें पूछ रहा है गलत, तो गलत कोई भी नहीं है, न तो एस, न तो एक गलत है न तो दो, तो उत्तर आपका यहाँ डी हो जाएगा, अट्ठावन का डी हो जाएगा। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग देखते हैं। तो 59 में क्या पूछ रहा है साथियों, 59 पूछ रहा है Abu Musa Greater Tunb, Abu Musa Greater Tunb एवं लेसर टुन, टुनब द्वीप किस देश से संबंधित है? तो साथियों यह जो है यह ईरान से संबंधित है। 59 का जो आपका उत्तर ये सी हो जाएगा, अबू मूसा ग्रेटर टुनब और लेसर टुनब, तो ये ईरान से संबंधित है। ईरान के ये द्वीप हैं तीनों, याद रखे रहिएगा, ये चर्चा में थे तो ये आपसे पूछ सकता है। आगे देखें 60 में, तो 60 वाले में जो आपसे पूछा जा रहा है अंतरराष्ट्रीय योग दिवस 2024 जो अभी मनाया गया है, तो अंतरराष्ट्रीय योग दिवस आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में किस तारीख को मनाया जाता है। मैं आपको हिंट दे दे रहा हूं, जून में मनाया जाता है, तो आप कमेंट करके प्लीज बताइएगा तो कब मनाया जाता है। तो अंतरराष्ट्रीय योग दिवस 2024 जो मनाया गया, तो इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम साथियों इस साल जो थी, इसकी थीम साथियों yoga for self and society, तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका, आपके 60 का बी ये हो जाएगा yoga for self and society, B आपका उत्तर होगा। आगे हम लोग अगर देखें 61 में, तो 61 वाले में क्या है, तो थोड़ा सा इसको हमें और सेट करना पड़ेगा, अब सही है। तो हाल ही में कैरोस, कैरोस नाम की एक पुस्तक लिखी गई साथियों, तो यह पुस्तक जो है, जो है ये लिखे थे जेनी एपेरनबेक, तो ये, ये कैरोस नाम की ये पुस्तक यही लिखे थे और इसी पुस्तक को मैन बुकर पुरस्कार 2024 से नवाजा गया है। तो इसका मतलब कैरोस पुस्तक के बारे में जो दोनों कथन दिया है ये भी सही है, ये भी सही है, तो आपका उत्तर जो है सही पूछ रहा है, तो सही आपका सी हो जाएगा, एक और दो दोनों सत्य हैं। आगे देखें हम लोग बासठ में, बासठ में आपसे क्या पूछ रहे हैं? तो ये भी प्रश्न देखें कितना लाजवाब प्रश्न है, एक से बढ़कर एक प्रश्न है साथियों। यही प्रश्न जो है आपके एग्जाम में किसी न किसी रूप में डायरेक्ट या इनडायरेक्ट देखने को मिलेंगे। तो देखें, हाल ही में भारत के किस संस्थान को स्वास्थ्य संवर्धन के लिए नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आप लोग जानते हैं नेल्सन मंडेला दक्षिण अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति यानी काले राष्ट्रपति थे। तो जो वहां का राष्ट्रपति बनने के बाद वहां जो कालों को विभिन्न अधिकारों से वंचित किया गया था उनको अधिकार दिलाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाए। जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को पूजा जाता है, ऐसे वहां भी। तो नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, किसे सम्मानित किया गया? तो साथियों निमहांस को, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्थान निमहांस शॉर्टकट में जिसे कहा जाता है, जो बंगलुरु में है, तो इसको जो है नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया। आपका डी हो जाएगा उत्तर। आगे हम लोग अगर तिरसठ में देखते हैं तो तिरसठ वाले में क्या है? The blue horse and other amazing animal stories from Indian history. साथियों इतना बड़ा ये एक ग्रंथ उपन्यास का नाम है, ये उपन्यास किसने लिखा है ये आपसे पूछ रहे हैं, इस उपन्यास को किसने लिखा है? तो साथियों नंदिनी सेन गुप्ता ने लिखा है। अभी ये चर्चा में था, विकल्प नंबर ए नंदिनी सेन गुप्ता ने लिखा है इस उपन्यास को। आगे देखें हम लोग चौसठ में, चौसठ में आपसे क्या पूछ रहे हैं? तो इसमें जो पूछा जा रहा है वर्ष 2024 का ब्लू प्लेनेट, 2024 का ब्लू प्लेनेट पुरस्कार किसने जीता है? तो किसने जीता है साथियों? यह इंटर गवर्नमेंट यानी इन, ये जो है ये वाला IPBES, तो ये वाला है inter government platform on biodiversity and ecosystem services IPBES। तो विकल्प नंबर बी आपके हो जाएगा ब्लू प्लेनेट पुरस्कार, यही जीते हैं IPBES। पैंसठ देखते हैं हम लोग, पैंसठ में आपसे क्या पूछ रहे हैं? पैंसठ वाले में साथियों जो आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, देखिए क्या पूछ रहे हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, विचार करके हमें जो है सही उत्तर बताइए। सही उत्तर बताना है, गलत नहीं बताना है। तो आप जब पहला पढ़ेंगे तो पहले में आप देखेंगे करा है स्पेन के टेनिस खिलाड़ी कार्लोस अल्कराज हार्ड कोर्ट मिट्टी और घास पर ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए हैं। तो साथियों ये बात बिल्कुल सही है कि जो है ये इसके संबंध में सही है, कार्लोस अल्कराज के संबंध में ये सही है। और इसमें कह रहा है ईगा स्वीएतक फ्रेंच ओपन 2024 के उप विजेता है। नहीं साथियों, उप विजेता नहीं है, वो जो है एक बहुत ही पॉपुलर है, उन्हीं को ये हराए थे जो है ये कार्लोस अल्कराज, नोवाक जोकोविच करके, हाँ शायद वही है नोवाक जोकोविच, उनको हराए थे, तो वो उप विजेता है। तो ये वाला आपका गलत हो जाएगा, विकल्प आपका ए हो जाएगा, पैंसठ का ए हो जाएगा। आगे देखें हम लोग तो ये छाछठ में आपसे क्या पूछ रहे हैं, हाल ही में भारतीय जेवलिन थ्रो, आप लोग जानते हैं नीरज चोपड़ा के बारे में कह रहे हैं, भारतीय जेवलिन थ्रो खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में आयोजित किस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? तो किस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल उन्होंने जीता है, जो कहां पर हुआ था? ये फिनलैंड में हुआ था। तो साथियों इसमें आपसे जो पूछ रहा है पावो नूरमी गेम्स 2024 की बात कर रहा है, विकल्प नंबर आयोजित प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है, तो इसमें तो ये यहाँ पावो नूरमी गेम्स 2024 की बात कर रहा है, यस यही सही है, 26 वाले में सही है यही वाला, तो छाछठ वाले में मैं 26 बोल दिया। आगे देखें तो सड़सठ में आपसे क्या पूछ रहे हैं, 67 हाल ही में चर्चा में रहे चक्रवात तूफान जिसका नाम रेमल है। साथियों अभी रेमल खूब चक्रवात ये अपने बहुत ज्यादा खबरों में था, जो बंगाल की खाड़ी की तरफ से आया था, बहुत ज्यादा तबाही भी मचाया था। तो रेमल के संदर्भ में दो कथन है, दोनों कथनों पर विचार करके सही उत्तर दीजिए। तो पहला क्या करा है, यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात चक्रवाती तूफान था जिसका उद्गम अरब सागर में हुआ था। तो साथियों यह जो है गलत हो गया, मैंने कहा बंगाल की खाड़ी में हुआ था, पर अरब अरब सागर में नहीं हुआ था, तो ये बात यहाँ पर गलत हो गई, पहला वाला गलत हो गया। दूसरा, रेमल शब्द का अर्थ अरबी भाषा के अनुसार रेत है। यस, अरबी भाषा में रेमल शब्द का अर्थ जो होता है रेत होता है, जिसे हम लोग बालू कहते हैं, तो इसका मतलब केवल बी सत्य है, सड़सठ का बी होगा। आगे देखा जाए अगर तो अड़सठ में क्या पूछ रहे हैं, हाल ही में चर्चा में रहे सुंधुन सुंधनु कागीगर, ये क्या पूछ रहे हैं साथियों, हाल ही में अभी चर्चा में रहा सुंधनु कागीगर ज्वालामुखी, सुंधनु कागीगर ज्वालामुखी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, तो इसको बताना है आपको कौन सा कथन सही है सुंधनु कागीगर के ज्वालामुखी अभी हुआ था उसके बारे में। तो साथियों यह यूरेशियन और उत्तरी अमेरिका प्लेट्स के विपरीत दिशा में संचलन कर रही है, तो इसी के माध्यम से हुआ था। यहाँ पर किसके संबंध में कौन सा कथन सही है, तो इसी के कारण हुआ था ये। यहाँ पर यूरेशियन और उत्तरी अमेरिकी जो प्लेट्स हैं वो विपरीत दिशा में संचलन कर रही थी, इसी के कारण वहां ज्वालामुखी आया था। तो विकल्प नंबर डी आपका यही सत्य है इसके संबंध में। तो यह ज्वालामुखी है। आगे देखें हम लोग, अड़सठ हो गया हम लोगों का। हम लोग देखते हैं अब सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन साथियों एक अच्छा सवाल दिया है हम लोगों का, ये आप लोग जानते होंगे, अगर थोड़ा मेच्योर होंगे आप लोग तो आप लोग इससे जरूर जाने होंगे साथियों। ये क्या करा है, मिफेप्रिस्टोन। मिफेप्रिस्टोन नाम की एक चर्चित दवा है जो किस रोग या समस्या से संबंधित है। तो साथियों मिफेप्रिस्टोन जो होता है जिसका गर्भधारण रुक जाता है, यानी जो प्रेग्नेंट हो जाती महिला, उस प्रेगनेंसी को लगभग दो महीने यानी सत्तर दिन के अंदर प्रेगनेंसी को खत्म करने के लिए, प्रेगनेंसी यानी गर्भपात कराने के लिए ये दवा दी जाती है। आप लोग जानते हैं इस दवा को, इसमें अमूमन जो है एक बड़ा सा पत्ता रहता है, इसी में तीन दवा लगभग रहती है। तो मिफेप्रिस्टोन जो होता है यह गर्भपात से संबंधित होता है। तो कुछ लोग सोचते होंगे सर एक और आती है जो, जो मतलब एक और आती है जो बहत्तर घंटों के अंदर दी जाती है, वो नहीं, वो प्रेगनेंसी रोकती है, और ये जो है मिफेप्रिस्टोन ये प्रेगनेंसी खत्म करती है, दोनों में अंतर होता है। तो वो जो बहत्तर घंटों जैसे संबंध बनाने के जो बहत्तर घंटों के अंदर दी जाती है वो तो रोकने के काम करती है, प्रेगनेंसी रोक, रोक देती है, और ये प्रेगनेंसी खत्म करती है मिफेप्रिस्टोन। आगे देखें हम लोग सत्तर में क्या है, पुर्तगालियों ने भारत में अपने पहला दुर्ग कब बनाया था? दुर्ग मतलब किला, तो पहला किला स्थापित किया था साथियों केरल के कोचीन में 1503 में, वहां कोचीन के राजा के सहयोग। विकल्प नंबर डी हो जाएगा। तो अभी ये चर्चा में रहा होगा केरल का दुर्ग, इसलिए पूछ लिया। तो इकहत्तर में देखें तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व सोलह महाजनपदों में से एक चेदी महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो साथियों जो सोलह महाजनपद थे उसी सोलह महाजनपद में एक चेदी नाम का महाजनपद था। तो इसको पूछ रहा है इसकी राजधानी क्या थी? तो साथियों इसकी राजधानी शुक्तिमती थी। विकल्प नंबर सी हो जाएगा, ये सी हो गया। बहुत अच्छा, आगे देखते हैं हम लोग। भारत में फार्मिंग पद्धति, भारत में फार्मिंग पद्धति की शुरुआत निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई? तो फार्मिंग पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी साथियों? वो अंग्रेज का नाम भी है और उसका कार्यकाल भी है, तो इसमें आपको बताना है। तो साथियों वारेन हेस्टिंग सत्रह सौ बहत्तर से पचासी तक उसका कार्यकाल था, तो इसी के द्वारा ये फार्मिंग पद्धति की शुरुआत की गई थी। आगे देखें हम लोग तिहत्तर में क्या है, अभिज्ञान शाकुंतलम। साथियों आप लोग जानते हैं अभिज्ञान शाकुंतलम और गीत गोविंद का अंग्रेजी में अनुवाद करने, अंग्रेजी में अनुवाद करने का कार्य निम्नलिखित में से ये किसने किया था? तो साथियों ये किसने किया था? ये विलियम जोन्स ने किया था। विकल्प नंबर ये आप लोग हिस्ट्री में पढ़े होंगे, विलियम जोन्स बहुत ही प्रसिद्ध अनुवादक था। तो ये जो है अंग्रेजी में अनुवाद करने का कार्य किया था। आगे देखें हम लोग चौहत्तर में, वह विद्रोह जो 1855 से 56 में 1855-56 में हुआ था, जिसके नेतृत्व सिद्धो और कान्हू कर रहे थे, तो नेतृत्व में जमींदारों के द्वारा किए गए, यानी किसके खिलाफ था, जमींदारों के जो शोषण का जमींदार कर रहे थे उन्हीं के खिलाफ यह आंदोलन था। तो यही कह रहा है कि वह किस क्षेत्र एवं जनजाति से संबंधित है। तो साथियों आप लोग जानते हैं छोटा नागपुर एरिया से संथाल जनजाति से संबंधित है, तो आपका चौहत्तर का सी हो जाएगा। तो आपसे कोई पूछे कि जो है ये संथाल जो विद्रोह हुआ था वो कब हुआ था, तो 1855-56 में सिद्धो कान्हू उसके नेतृत्व कर रहे थे। क्यों कर रहे थे, क्यों हुआ था ये विद्रोह? जमींदार जो अत्यधिक शोषण कर रहे थे वहां के, तो उनके खिलाफ था ये। तो संथाल जनजाति थी, छोटा नागपुर क्षेत्र था। पचहत्तर में आत्माराम पांडुरंग के द्वारा अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में निम्नलिखित में से किस सामाजिक धार्मिक संस्था की शुरुआत की गई? तो साथियों आप लोग जानते हैं प्रार्थना समाज की किया गया था, विकल्प नंबर बी, विकल्प नंबर बी हुआ था, महाराष्ट्र में हुआ था ये पचहत्तर बी। ये सब साथियों अभी किसी न किसी बात से लेकर चर्चा में थे, इसीलिए करंट अफेयर्स टॉपिक में ये रखा गया। मैं आपसे पहले बताया था ये ऐसे जीएस है जिसके पूछे जाने के ऐसा नहीं है मनमानी तरीके से उठा कर रख दिया गया है, या किसी न किसी इनडायरेक्टली यह चर्चा में रहे, इनका कोई भी जो है एलिमेंट चर्चा में रहा, तो इसीलिए यह सवाल बनाए गए हैं। तो ऐसे ही सवाल आते हैं जो खबरों में रहते हैं। तो देखें हम लोग निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके अब बताइए कौन सा सही है। तो चलें पहला वाला जब देखते हैं, ऐहोल के चालुक्य मंदिर वेसर शैली का प्रतिनिधित्व करता है। तो साथियों यस बिल्कुल सही है, ऐहोल का जो चालुक्य मंदिर है वो बेसर शैली में बना हुआ है। तो बेसर शैली मतलब आप लोग जानते हैं साथियों, जो जैसे उत्तर भारत के जो है वो नागर शैली में, और जो दक्षिण भारत के ज्यादातर मंदिर है वो जो है द्रविड़ शैली में बने गए हैं, और जो मध्य भारत के लगभग मंदिर आपको बनेंगे वो बेसर शैली में मिलेंगे। तो इसको याद रखिएगा। कैलाश मंदिर जो एलोरा में है का निर्माण राष्ट्रकूट द्वारा किया गया था, यस, तो बिल्कुल सही है, आपका उत्तर सी हो जाएगा, छिहत्तर का सी। आगे देखें हम लोग सतहत्तर में, बेलन घाटी में स्थित लोहंदा नाला जिस मूर्ति कला के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वह किस समय का प्रतिनिधित्व करता है? तो साथियों ये बेलन नदी घाटी आप लोग जानते हैं, यह प्रयागराज और प्रतापगढ़ के आसपास के क्षेत्र है ये लोहंदा नाला, जिसमें जिस मूर्ति कला के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, तो यह किस समय का प्रतिनिधित्व करता है, किस समय की ये बात कर रहा है जो मिला है ये, तो ये उच्च पुरापाषाण काल से संबंधित है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा। तो ये मूर्ति कला के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, किससे संबंधित है? उच्च पुरापाषाण काल से। आगे देखें हम लोग अठहत्तर में, तो अठहत्तर में साथियों ये क्या है? अठहत्तर वाले में तो भीमबेटका के संदर्भ में आपको दो कथन दिए गए हैं। भीमबेटका के संदर्भ में आपको जो दो कथन दिए गए हैं, इन्हीं कथनों को पढ़कर हमें बताना है। तो ये साथियों एक मिनट, ये वाले में तो ये सही है, अच्छा सॉरी मैं सोचा छूट गया है कि सही है। तो भीमबेटका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो विचार करके हमें इन दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। तो साथियों जो हमें पूछ रहा है कि यह मध्य प्रदेश के रायसेन में स्थित नवपाषाण कालीन सर, ये शैलाश्रय है। तो साथियों ये वाला बात गलत है और ये जो दो पूछ, दूसरा पूछ रहा है यह पूरा पाषाण कालीन चित्रकला के साक्ष्य पाए गए हैं। साथियों ये जो भीमबेटका है मध्य प्रदेश में है, तो यहाँ पर पूरा पाषाण कालीन के चित्रकला के साक्ष्य प्राप्त हुए, तो ये बात सही है और ये गलत है ये वाला। तो आपका उत्तर जो होना चाहिए वो बी हो जाएगा, अठहत्तर का बी। आगे देखें हम लोग सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन में जो पूछ रहा है भरहुत स्तूप, भरहुत स्तूप के संदर्भ में दो कथन लिखे गए हैं और दोनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। तो चले हम लोग, यह जो पहला वाला कह रहा है, पहला वाला, तो इसमें कह रहा है साथियों यह सम्राट अशोक के कार्यकाल में एक पॉलिशदार लाल बलुआ पत्थरों से निर्मित किया गया था। क्या भरहुत स्तूप जो है यह अशोक के कार्यकाल में एक पॉलिशदार जो लाल बलुआ पत्थरों से बनाया गया है, तो ये बात बिल्कुल सही है। इसकी मरम्मत शुंग काल में ही कराई गई थी। यस, ये भी बात सही है। तो आपका उत्तर सी हो जाएगा, 79 का सी। आगे हम लोग 80 देखते हैं। 80 में साथियों गजब का इंडियन पॉलिटी से सवाल, ऐसे सवाल में बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, अच्छे अच्छे लोग। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि अनुच्छेद ये 75 क्लॉज 3, यानी अनुच्छेद ये आर्टिकल 75 क्लॉज 3 के जो कहता है, क्या कहता है, कह रहे हैं कि मंत्री परिषद को संसद के प्रति उत्तरदायी बनाता है। तो साथियों गलत, मंत्री परिषद को संसद नहीं, संसद में तो सब आ जाएंगे, दोनों सदन आ सकते हैं, तो ये संसद नहीं साथियों। वैसे संसद की परिभाषा में तो राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति आते हैं, तो इसलिए संसद प्रति उत्तरदायी नहीं होती है मंत्री परिषद, यह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। या लेस में लिख दिया लोकसभा, तो ये बात आपकी गलत हो गई। तो ये बात तो गलत हो गई। अब हम देखते हैं, इसको थोड़ा मिटा दें, तो ये बात आपकी गलत हो गई। दूसरा जब पढ़ेंगे तो अनुच्छेद 22 कह रहा है कि दोहरे दंड का प्रतिषेध करता है। साथियों यह अनुच्छेद 20 का ये क्लॉज है, एक अनुच्छेद 20 से संबंधित है कि दोहरा दंड नहीं मिलेगा। आप एक, एक अपराध किया तो आपको एक अपराध के लिए एक ही सजा मिलेगा, दोहरा सजा, दो बार सजा नहीं मिल सकता। तो ये भी गलत हो गया क्योंकि यह अनुच्छेद 22 नहीं, यह अनुच्छेद 20 से संबंधित है।
तो इसका मतलब करा है कौन सा सही है? तो साथियों 80 का जो होना चाहिए उत्तर, तो वो जो है यहाँ पर कोई नहीं होगा। तो हमारे हिसाब से तो यहाँ कोई नहीं होगा, विकल्प नंबर डी होगा। लेकिन साथियों कुछ लोग कहीं कहीं किसी बुक में ऐसा लिख दिया जाता है कि मंत्रिपरिषद संसद के प्रति उत्तरदायी होगी, तो संसद के प्रति उत्तरदायी लिखने को तो लिख दिया जाता है, कुछ हद तक ये सही हो जाता है, लेकिन असल में लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। इसलिए मैं ये डी लगा रहा हूं। अगर ऐसा ऑप्शन ना हो तो आप ए लगा सकते हैं, क्योंकि संसद और मंत्री, संसद और लोकसभा को कई कई किताबों में इसमें डिफरेंस नहीं किया कर पाया है। तो फिलहाल डी लगा दे रहे हैं, आगे देख लीजिएगा आप लोग। आगे देखें इक्यासी में, तो सरकारिया आयोग, आप लोग जानते हैं केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित सरकारिया आयोग गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। यही कह रहा है कि ये कि, किस वर्ष गठन किया गया था, तो उन्नीस सौ तिरासी में गठन किया गया था। आगे देखें हम लोग, प्रथम पिछड़ा आयोग, प्रथम पिछड़ा आयोग जो बनाया गया था साथियों साठ के दशक में, तो आप लोग जानते हैं कि जब पहले एस सी एस टी का आरक्षण मिला तो ओबीसी वाले हल्ला मचाने लगे आजादी के बाद, तो उनको मचाते मचाते साठ के दशक में जब ये जो प्रथम पिछड़ा आयोग बना, काका कालेलकर इसके अध्यक्ष बनाए गए थे, तो फिलहाल इसमें आरक्षण नहीं मिल पाया किसी बात को लेकर, तो जो पिछड़े वर्ग थे ओबीसी थे, आरक्षण जाके उन्नीस सौ बानवे में लगभग क्लियर होगा बीपी सिंह की सरकार में। तो आगे देखें यहाँ पर कह रहा है अध्यक्ष कौन थे, काका कालेलकर थे। जब भी आपसे पूछे प्रथम पिछड़ा वर्ग के आयोग, काका कालेलकर इस आयोग के अध्यक्ष। देखें हम लोग तिरासी में, तो तिरासी में हमसे क्या पूछ रहे हैं, तो तिरासी में जो पूछा जा रहा है साथियों, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग की बात कर रहा है, कैग। तो नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के संदर्भ में कथनों पर विचार करना, हमें विचार कर कर दोनों कथनों को जो है सही से उत्तर देना है। तो यह एक सांविधिक संस्था है। यह साथियों, सांविधिक संस्था का मतलब साथियों, इसके कहने का मतलब सांविधिक संस्था कि यह संविधान से परे, इसकी संविधान चर्चा नहीं है, इसको एक जो है नियम के द्वारा बनाया गया था। तो साथियों ये बात तो यहाँ गलत है क्योंकि कैग की चर्चा संविधान में किया गया है, तो ये बात आपकी जो है यह गलत हो गई। तो पहला तो गलत हो गया आपकी बात, क्योंकि यह संवैधानिक संस्था है, सांविधिक संस्था नहीं है। संवैधानिक संस्था का मतलब यह होता है जिसकी संविधान में चर्चा की गई हो, तो इसकी तो संविधान में चर्चा की गई है ना, तो ये तो गलत हो गया। यह एक लेख, यह लोक लेखा समिति के लिए एक मित्र का काम करती है, सलाहकार का काम करती है और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। तो यस बिल्कुल सही। तो आपका उत्तर जो होना चाहिए वो केवल बी हो जाएगा, केवल बी यानी केवल दो हो जाएगा। आगे देखें हम लोग चौरासी में, तो चौरासी में जो पूछा जा रहा है प्राथमिक तरंगे, बहुत अच्छा सवाल भूकंप से संबंधित है। तो अभी कई सारे जगहों पर भूकंप आए हैं, उन्हीं से संबंधित बना दिया प्रश्न। तो प्राथमिक तरंग, आप लोग जानते हैं भूकंप में जो आता है दो तीन प्रकार की तरंगे होती है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। तृतीयक सबसे खतरनाक होती हैं और प्राथमिक कम खतरनाक होती है, लेकिन सबसे तेज चलती हैं ये। तो कह रहा है भूकंप के समय प्राथमिक तरंग सर्वप्रथम उत्पन्न होती है। सही साथियों, यही प्राथमिक तरंगे सबसे पहले उत्पन्न होती हैं और पृथ्वी पर भी सबसे पहले यही पहुंचती हैं। हालांकि अन्य तरंगों की अपेक्षा ये खतरनाक ज्यादा नहीं होती हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है, प्राथमिक तरंग सबसे पहले उत्पन्न होती हैं और पृथ्वी पर भी सबसे पहले पहुंचती हैं। कह रहा है यह केवल ठोस एवं द्रव में ही गमन यानी चल सकती हैं। साथियों गलत, यह ठोस द्रव गैस तीनों में चल सकती हैं। प्राथमिक तरंग जो है ठोस द्रव गैस तीनों में चल सकती है, तो ये गलत हो गया। तो आपका उत्तर केवल एक होगा, यानी ए उत्तर हो जाए, केवल एक सही है, चौरासी का ए। आगे देखें हम लोग पचासी में, पचासी में कह रहा है कि वायु के प्रति इकाई आयतन में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा जिसे ग्राम प्रति घन मीटर में मापा जाता है। तो साथियों ये जान लीजिए, निरपेक्ष आर्द्रता, निरपेक्ष आर्द्रता का मतलब वायु में जो है कितनी नमी है, आपका जो एयर है, मान लीजिए एक यूनिट एयर है, इसमें कितनी नमी है, तो शुद्ध रूप से कितनी नमी भरी हुई है, कितनी आर्द्रता भरी हुई है, इसी को निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाता है। और सापेक्ष आर्द्रता का मतलब कोई वायु है, इसमें कितनी आर्द्रता है और कितनी और हो सकती है, तो मतलब कितनी भरी है, जैसे आप झोला है ना, तो इतना सामान है, कितना और सामान आ सकता है इसमें, इसे निरपेक्ष आर्द्रता कहा जाएगा। तो निरपेक्ष आर्द्रता की कोई मात्रक नहीं होता है, तो ये तो नहीं हो सकता। और यहाँ मात्रक पूछा है ग्राम प्रति घन मीटर मापा जाता है, तो निरपेक्ष आर्द्रता विकल्प नंबर सी हो जाएगा यही। आगे देखें हम लोग छियासी में, विक्टोरिया झील के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? क्या लाजवाब प्रश्न है। विक्टोरिया झील आप लोग जानते हैं विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील सुपीरियर झील होती है, आप लोग जानते हैं सुपीरियर झील, सुपीरियर। और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील यही होती है आपकी विक्टोरिया झील। तो विकल्प नंबर ये आपका सी गलत, डी गलत हो या गलत पूछा है ना, तो यहाँ देख रहे हैं डी जो है यही गलत हो या, क्योंकि यह यह तीसरी नहीं बल्कि दूसरी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। आगे देखें हम लोग, ये छियासी हो गया हमारा और ये सत्तासी है। सत्तासी में क्या पूछ रहे हैं, विक्टोरिया झील कहाँ है आप कमेंट में बताइएगा एक बार, मैं आपको बता दे रहा हूँ अफ्रीका महाद्वीप में है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। ये क्या है, स्वपारिस्थितिकी, यानी इंग्लिश में आइकोलॉजी कह रहा है। आइकोलॉजी की सही परिभाषा क्या है?
सॉरी आइकोलॉजी नहीं है, मैंने गलत पढ़ दिया। स्व पारिस्थितिकी जिसे ऑटो इकोलॉजी कह रहा है। ऑटो इकोलॉजी के संदर्भ में सही परिभाषा बताइए आप लोग। तो इसके संदर्भ में साथियों जो पूछ रहा है तो आप लोग जानते हैं यहाँ जो पहला लिखा है किसी एकल जाति या स्पीसीज उसके रह, उसके रहवास यानी आवास के पर्यावरण घटकों का अध्ययन करता है। यस, ये बात सच है, तो यही बात सच है। और दूसरा देखें, यह किसी समूह के एक दूसरे के समूह के परस्पर समन्वय निर्भय एवं अध्ययन करता है। नहीं, केवल यही सही है, विकल्प नंबर ए ही सही होगा सत्तासी का। तो यानी यह एकल जाति या स्पीसीज कोई होती है तो उसका जो रहवास हो जाए, जहां वो रहती है, तो उसके पर्यावरण घटकों का अध्ययन करता है स्व पारिस्थितिकी। विकल्प नंबर ए हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमें लिखा है यूनाइटेड किंगडम के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है, तो कौन सा गलत है साथियों ये हमें बताना है, कौन सा यूके के संदर्भ में गलत है। तो साथियों तो ये कह रहा है कि हमें खुद मालूम है साथियों में इतना चर्चा में रहता है ये रामसर स्थल, तो यूनाइटेड किंगडम में जो यूनाइटेड किंगडम है जो है यूके, वहां रामसर स्थलों की सूची सबसे ज्यादा यूनाइटेड किंगडम में ही है। तो कह रहा है द्वितीय स्थान पर है, द्वितीय स्थान पर नहीं साथियों, यह प्रथम स्थान पर है। यूनाइटेड किंगडम रामसर स्थलों की सूची में प्रथम है, सबसे ज्यादा रामसर स्थल वहीं के हैं। तो यही आपका गलत है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। बाकी अपनी जगह पे सब सही है। हमसे गलत पूछा तो मैंने गलत बताया, गलत क्यों था कि द्वितीय स्थान, द्वितीय जगह ये प्रथम होना चाहिए था। आगे देखें 89, भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण, पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो कहाँ स्थापित किया गया साथियों हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र यह कहाँ बनाया गया? तो भैरव घाटी उत्तरकाशी उत्तराखंड में, ये आपका डी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग नब्बे, नब्बे में साथियों भारत में चार जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं, तो उनमें में से कौन सा ये इस क्षेत्र में शामिल नहीं है? तो कौन सा इस क्षेत्र में शामिल नहीं है साथियों, ये पूछ रहा है हमसे नब्बे वाले प्रश्न में। तो पूर्वी घाटी नहीं है, सूडालैंड है, हिमालय है, इंडो बर्मा क्षेत्र है, और यहाँ पर जो जो पूर्वी घाटी दिया है ये नहीं है। विकल्प नंबर ये सी नहीं होगा, पूर्वी घाटी। तो साथियों ये क्यों गलत हुआ, कह रहा है यही नहीं है, तो जो चार दिया है जैव विविधता हॉट स्पॉट क्षेत्र, तो ये चारों में से जो है ये पूर्वी घाट तो है, पूर्वी घाट नहीं है, तो पूर्वी घाट की जगह पर साथियों पश्चिमी घाट होना चाहिए था, ये पश्चिमी घाट। तो विकल्प नंबर डी नहीं है, पूर्वी घाट जगह पश्चिमी घाट होता, तो यही चार जो है हॉट स्पॉट क्षेत्र हैं भारत के। आगे हम लोग देखते हैं आगे क्या है, इक्यानवे में तो देखें इक्यानवे में जो हमसे प्रश्न पूछ रहे हैं इनमें क्या है, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं के संदर्भ में जो कथन दिए गए हैं इन्हीं कथनों को पढ़कर हमें बताना है। 91 का सवाल बहुत बढ़िया, पंचवर्षीय योजनाओं के संदर्भ में कथन दिए गए हैं, दो कथन है, गलत कथन को हमें बताना है जो गलत है, तो ध्यान रखेंगे सही को नहीं गलत को बताना है, नहीं तो आप गलत कर देंगे आता हुआ प्रश्न भी। तो देखें तो यह एक विविध प्रावधान के अंतर्गत क्रियान्वयन व्यवस्था थी जो प्लान किया जाता था साथियों पंचवर्षीय योजना कि हाँ आने वाले पांच साल में हम मुख्य काम क्या करेंगे, तो उसमें कुछ योजनाबद्ध होता थी, कुछ वो गैर योजनाबद्ध। तो ये बात बिल्कुल सही है, प्रावधान के अंतर्गत व्यवस्था थी। और दूसरा करा है तीव्र धारणी एवं समावेशी विकास को ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य घोषित किया गया था। यह साथियों बिल्कुल सही, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में इसको घोषित किया गया था। तो आगे देखें हम लोग, हमारा उत्तर यहाँ सी हो जाएगा, सी हो गया उत्तर हमारा। आगे देखें हमारा जो बानवे होगा साथियों, यहाँ बानवे में क्या कह रहे हैं, वाई के अलग समिति का संबंध किससे है। तो वाई के अलग समिति का साथियों यह गरीबी का निर्धारण करने के लिए, गरीबी रेखा का निर्धारण करने के लिए बनाई गई थी समिति, विकल्प नंबर बी होगा। तो इन्होंने जो गरीबी रेखा का निर्धारण किया था यह कैलोरी के आधार पर किया था। कहा कि जो गांव के लोग हैं, ग्रामीण लोग हैं, उनको अगर 2400 कैलोरी से कम ऊर्जा मिलती है तो वो गरीब हैं। अगर कोई शहर का है, अगर कोई शहर का है उसे 2100 कैलोरी से ऊर्जा कम मिलती है तो वो गरीब होगा। यानी यह कैलोरी से संबंधित था इनकी गरीबी का रेखा का निर्धारण। आगे देखें तिरानवे में एक्वारेजिया, बहुत ही पॉपुलर प्रश्न दे दिया है। एक्वारेजिया निम्नलिखित में से इसका सही मिश्रण क्या है, एक्वारेजिया का पूछ लिया है। तो साथियों इसमें जानते हैं ये कॉन्सेंट्रेटेड HCl और HCl और ये क्या दिया है कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड यही इसका है, HCl है यहाँ पर और HNO3, ये कंसंट्रेटेड है दोनों, याद रखिए तनु नहीं है। तो विकल्प नंबर बी आपका सही है, ये एक्वारेजिया से संबंधित एक तरह का तेजाब समझ लीजिए एक्वारेजिया। आगे देखें, आप लोग जानते हैं कोबाल्ट सिक्सटीन ये कैंसर से संबंधित है, खूब पढ़ाया गया होगा आपको इंटर में इसके बारे में। आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयोग किया जाता है कोबाल्ट सिक्सटी, तो यह क्यों से संबंधित है, तो यह जो संबंधित है साथियों कैंसर के उपचार के लिए प्रयोग की जाती है। तो कैंसर के उपचार के लिए प्रयोग की जाती है, इसमें गामा रेडिएशन निकलती है, विकल्प नंबर सी हो जाएगा ये वाला।
पंचानवे में, तो पंचानवे में साथियों जो आपसे पूछ रहे हैं, सरल अभियान, सरल अभियान के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। विचार कर कर हमें सही उत्तर को बताना है, तो सही उत्तर बताइए, पढ़िए पहले। तो पहला जब पढ़ेंगे तो यह फ्रांस एवं यह भारत एवं फ्रांस के बीच समुद्री विज्ञान के अध्ययन के लिए एक संयुक्त उपग्रह अभियान है, ये जो सरल अभियान है, तो ये साथियों बिल्कुल सही है, ये सही है। भारत एवं फ्रांस के बीच एक समुद्री विज्ञान अध्ययन के लिए एक संयुक्त यानी मिलाकर दोनों का एक उपग्रह अभियान है। इस अभियान में अर्गोस एवं अल्टिका नाम की प्रमुख पेलोड है। यस, तो दोनों बातें सही है यहाँ। सी आपका उत्तर हो जाएगा पंचानवे का। छियानवे में वाला अगर हम देखें तो मानव उपयोग के लिए लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला जीएम खाद्य फसल कौन सी है? तो साथियों आप लोग को खाद्य की बात, अगर खाद्य न दिया होता तब तो कपास हो जाता, यहाँ खाद्य दे दिया है तो फ्लेवर सेवर टमाटर हो गया। ये जीएम फूड का मतलब क्या होता है साथियों? जेनेट जीएम का फुल फॉर्म होता है जेनेटिकली मॉडिफाइड, यानी उनके जीन में किसी अन्य फसल का जीन डालकर तैयार किया जाता है तो किसी विशिष्ट गुण के लिए। तो ये फ्लेवर सेवर टमाटर था। तो ये फ्लेवर सेवर टमाटर क्या था साथियों? यह टमाटर जल्दी, जैसे आमतौर पर हम लोगों का ये जो टमाटर मार्केट से लाते हैं एक दो दिन में खराब हो जाता है, फसल जिस दिन पेड़ से टूटा दो चार दिन ज्यादा से ज्यादा अगर नहीं यूज हुआ तो खराब हो जाते हैं। ये जो फ्लेवर सेवर टमाटर था इसमें ऐसी जीन डाल दिया गया था कड़ेकपन की, यह दस पंद्रह दिन तक आराम से चल जाता था, बहुत टाइट होता था लौकी और कद्दू की तरह। तो ये इस पर जो है ये इस तरह होता है। जीएम फसलों में साथियों कुछ फायदा होते हैं कुछ नुकसान होते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा नहीं होती। जैसे ईख हो गई, ईख पतली होती है तो इसमें बांस का जो है जीन डाल देंगे, जो मोटा वाला जीन है तो ईख भी बांस की तरह मोटा हो जाएगा। लेकिन दिक्कत ये होता है कि ये मानव पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसलिए ज्यादा छेड़छाड़ नहीं किया जाता है। आगे देखें हम लोग सत्तानवे में सर्वप्रथम द बीच गेम्स 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? द बीच गेम्स क्या होता है साथियों? समुद्र तट पर यह खेला जाता है। तो यह पहली बार भारत के दीव में आयोजित हुआ, विकल्प नंबर बी। तो भारत में पहली बार यह खेल आयोजित हुआ, वो भी कहाँ? दीव में, दमन दीव एक जो जानते हैं ना वही। बी हो गया आपका उत्तर। अट्ठानवे में तो यहाँ साथियों एक बहुत अच्छी पुस्तक का नाम है army and nation, the military and Indian democracy since independence. नाम से ही लग रहा है साथियों यह पुस्तक किस विषय से संबंधित होगा। यह पुस्तक इस विषय पर लिखी गई है, कि अभी तक भारतीय आर्मी जो था, इंडियन आर्मी, वो पॉलिटिकल मैटरों से दूर है, यानी राजनीतिक राजनीतिक मामलों से वो दूर है, राजनीतिक दखल उसमें नहीं है। तो भारत इसमें सफल हो गया है कि आर्मी को पॉलिटिकल से दूर रखा जाए। तो पॉलिटिकल से अलग है, भारत तो सफल हो गया, लेकिन अन्य देश जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सब सफल नहीं हो पाए, उन सब में आर्मी में उनका पॉलिटिकल हस्तक्षेप रहता है, तो वो लोग सफल नहीं हो पाए, भारत सफल हो गया। तो इसी मुद्दे पर लिखा गया है, इसको लिखा है स्टीव आई, स्टीवन आई विल्किंसन ने। तो डी आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देखें हम लोग 99 में क्या पूछ रहा है, दो दो सूची दिया है, इन सूचियों को हमें मिलाकर हमें उत्तर देना है। बहुत अच्छा, तो इसमें साथियों आपसे हमें पूछ रहा है लोकप्रिय नाम कुछ दे दिया है और यहाँ पर कुछ व्यक्ति दिया है, तो उन व्यक्ति का क्या लोकप्रिय नाम है उसे अपने विकल्प सेट में बताना है। तो आप लोग जानते हैं भाई ये चर्चा में थे, ये ये जो ये जो हसीना थी वहाँ बांग्लादेश की प्रधानमंत्री, अभी जो है उनका वहाँ पर से मतलब कुछ आंदोलनकारियों ने उनको घेर लिया, उनको भागना पड़ा। तो उनके पिताजी थे ये मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान, ये शेख हसीना के पिताजी थे। यही जो है बांग्लादेश के आजादी करवाने में बहुत बड़ी भूमिका थी इनकी, तो इनको बंगबंधु कहा जाता था। तो ये हो जाएगा, यानी सी हमारा एक पर आना चाहिए, तो सी एक पर आना चाहिए, तो इसका मतलब हमारा उत्तर या यहाँ है सी एक पर और यहाँ है, इसका मतलब या तो हमारा उत्तर ये होगा या तो ये होगा, बी और सी नहीं होगा। अब हमें क्लियर हो गया। अब हम एकाक और मिल जाए तो हम उत्तर निकाल सकते हैं। जननायक किसे कहा जाता है जानते हैं, अभी कर्पूरी ठाकुर को यह जो है भारत रत्न मिला था, कर्पूरी ठाकुर बिहार से है ये, इनको जननायक की उपनाम से पुकारा जाता है। तो इसका मतलब डी वाला दो पर आना चाहिए, तो डी दो पर साथियों एक यहाँ है और कहीं नहीं है, तो इसका मतलब यही उत्तर होगा, डी नहीं होगा, उत्तर आपका ए होगा। तो दो बातों से हम लोग उत्तर को निकाल लिए। और बाकी आप लोग को जानना हो तो आप लोग जानते हैं शांति पुरुष लाल बहादुर शास्त्री को, बंगाल केसरी आशुतोष चटर्जी को, तो ये हो गया। तो ये हमारा उत्तर सेट हो रहा है। ये आगे देखें सौ में क्या पूछ रहे हैं, उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर प्रदेश को पूछ रहा है, याद रखें आपसे उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष पूछ रहा है, तो जस्टिस बालकृष्ण नारायण होंगे। अगर आपको यही केवल पूछता भारत राज्य के मानव, भारत के मानवाधिकार आयोग यानी मानवाधिकार आयोग भारत के परिप्रेक्ष्य में पूछता तो अरुण कुमार मिश्रा हो जाते, अरुण मिश्रा। तो दोनों को याद रखे रहिएगा आप, उत्तर प्रदेश बालकृष्ण, और अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में पूछे मानवाधिकार तो अरुण मिश्रा। तो साथियों सौ प्रश्नों को हम लोगों ने देख लिया है, अब पूरा हो गया हमारा इस जो वीडियो का सेकंड पार्ट था, इसमें हम लोग करंट अफेयर्स और करंट अफेयर्स से रिलेटेड जो जीएस के सवाल बन सकते थे वो उसको हमने बहुत ही अच्छे से देखा। अब हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में किसी बेहतरीन टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।